नमस्कार दोस्तों जैहिंद स्वागत है आप सभी का एक्जाम कोच के यूट्यूब चैनल पर और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं नोबल पुरुषकार के बारे में आप सभी को पता है कि जो हमारे यहां या विश वर्वे जो सबसे जाना प्रतिस्ठित सम्मान है वो नोबल पुरुषकार को माना जाता है हाल ही में आपके नोबल पुरुषकार दिये गए हैं तो कंप्लीट चर्चा हम लोग करेंगे नोबल पुरुषकार के बारे में इस वीडियो में सबसे पहले परिचे करते हैं कि क्या है नोबल पुरुषकार क्यूं दिय तो यह हमारा telegram group है, exam coach 1 के नाम से, आप सब लोग telegram का group join कर लीजेगा, वहाँ पर आपको इसकी PDF मिल जाएगी, यह हमारे app के कुछ view है, जो आपको दिया गया है, आप exam coach का app भी डाउनलोड कर सकते हैं, exam coach का app आप डाउनलोड कर लेंगे, तो यह सभी classes आपको add free of cost देखने क मिलेंगी, चलिए भाई, तो शुरू करते हैं, हम लोग, यह है आपके Alfred Nobel महोद है, Alfred Nobel की अगर बात करें, तो Alfred Nobel का जो जन्म है, वो 21 October 1833 को हुआ था, 21 October 1833 को Alfred Nobel का जल्म Stockholm, Sweden में हुआ, यह पेसे से एक chemist थे, एक invention अविशकारक थे, inventor थे, और engineer थे, chemist, engineer, inventor बहुत कुछ थे, अपने पूरे जीवन काल में इन्होंने 355 inventions किये, जिन में से सबसे जो ज़्यादा खास था, वो था आपका dynamite का invention, dynamite का invention, बहुत ही ज़्यादा इनका famous हुआ, और हलाकि dynamite जो है, आपको भी पता है कि यह विसफोटक पतार्थों में use होता है, जो इन्होंने dynamite का अविशकार तो किया, और सबसे ज़्यादा famous भी उसके लिए हुए, लेकिन dynamite के invention से यह खुद इतने दुखी थे, कि इन्हो इन्होंने सरकार को एक पत्र लिखा था, जिसमें स्वयम इन्होंने वर्डन किया था, कि आज मैंने एक ऐसी चीज का अविशकार कर दिया है, कि जिसका सार्थक प्रियोग लोग कम करेंगे, लेकिन उसका जो विनाशकारी प्रभाव होगा, वो बहुत ही जाता होगा, और in dynamite जो यूज होता है, इन्होंने इसका invention किया था, 21 October 1833 को इनका जनम हुआ, Stockholm, Sweden में, तो यानि कि निवासी कहां के है, निवासी है, Sweden के है, लास्ट में इन्होंने अपनी लाइफ टाइम में कई बार विल बनाया, विल मतलब वसीहत बनाई, कई बार वसीहत बनाई, लेकिन इनकी लास्ट वसीहत मिली, उसमें इन्होंने अपनी प्रॉपर्टी का, मतलब इनका जो भी वेल्थ था, उसका 94% पार्ट, 94% पार्ट दे दिया गौर्रमेंट को, कि इसकी जो 94% मेरी जो वेल्थ है, इससे आप नोबल पुरुषकार की शुरुआत करिएगा, नोबल पु Physics, Chemistry, Physiology या Medicine जिसको बोलते हैं, Literature और Peace, मतलब जो लोग Humanity के लिए, समाज के लिए सबसे अच्छा काम करते हैं, Physics, Chemistry, Medicine, Literature और Physics, Chemistry, Medicine, Literature और आपका Peace, इन पांच छेत्रों में जो लोग सर्वशेष्ट कारेंगे, उसके लिए इस पुरुषकार का अविशकार किया, मतलब य इनकी death के बाद इन ही की property से start किया गया था, अब हम लोग बात करें कि पुरुषकारों का क्या है, तो पांच छेत्रों में ये पुरुषकार दिये गए, क्या मिलता है इस पुरुषकार में, तो इस पुरुषकार में आपको एक gold medal से नमाजा जाता है, एक gold medal मिलता है, साथ Sweden की currency है krono, तो 10 million Sweden krono की रासी भी साथ में provide की जाती है, अब जो एक पुरुषकार है इनका, जो physics, chemistry, literature, peace, medicine सभी छेत्रों में दिया जाता है, अगर हम लोग individual level पे बात करें, तो individual level पे एक पुरुषकार, जैसे physics के छेत्र में हुआ, तो जाद जादा एक बार में तीन लो पुरुषकार की जिसमें मैंने आपको बताया कि जब शुरुवात हुई पुरुषकार की, सबसे पहली बार 1901 में, 1901 में पुरुषकारों की शुरुवात हुई, और सिर्फ 5 छेत्र हुआ करते थे, पर आज की डेट में इसमें 6 छेत्र हैं, जिसमें से आपका economics का जो छेत्र है, उसको बाद में, इकनॉमिक साइन्स का जो छेत्र है, वो बाद में एड किया गया, वो एड किया है आपका, सिवर्जिस रिक्स बैंक ने, 1968 में सिवर्जिस रिक्स बैंक, जो स्वेडन का बैंक है, इसने economics साइन्स के फिल्ड को एड कराया, उसका जो पैसा लगता है, जो खर्चा आता है, व नौ बार इस पुरुषकार का वित्रड का आयोजन किया गया, जिसमें 975 लोगों को नोबल पुरुषकार से नवाजा गया, 25 संस्थाओं को पीस के छेतर में संस्थाएं को मिलता है, मने आपको बताया, तो 25 संस्थाओं को नोबल पीस प्राइस प्राप्त हुआ है, जिसम को एक नहीं बलकि एक से अधिक बार नोबल पुरुषकार से नवाज आ गया, अब इसकी बात करते हैं, अलग-अलग संस्थाएं हैं जो अलग-अलग छेतर में पुरुषकार देती हैं, सबसे पहले आती है आपकी Royal Swedish Academy of Science, Royal Swedish Academy of Science, ये आपका Chemistry, Physics और Economics, Physics, Chemistry और Economics के छेतर में Royal Swedish Academy of Science पुरुषकार से नवाज ती है, Nobel Assembly at the Carlonska Institute, Nobel Assembly at the Carlonska Institute जो है, ये Physiology ये Medicine, अबरिक में है, Physiology या फिर Medicine जिसको आप जानते हो, उस चेतर का Award ये संस्था देती है, Swedish Academy, Literature के लिए आपको Nobel पुरुषकार देती है, और Norwegian Nobel Committee जो है, वो आपको Peace के लिए Nobel पुरुषकार से नवा साल 10 December की तारीख जो की पूर्ण तिती होती है, 10 December जो की पूर्ण तिती होती है, Alfred Nobel साहाप की उसी तारीख को आपका Nobel पुरुषकार दिया जाता है, ठीक है भाई? तो ये एक आपका ओवर्व्यू था, कि किस-किस छेत्रों में दिया जाता है, मैंने आपको बताया कि शुरुआत में सिर्फ 5 छेत्र थे, बाद में सवरजी सेलेक्स बैंक ने Economics Science छेत्र को एड़ किया है 1968 में, और 1989 से इसमें Economics के छेत्र को एड़ किया गया, तो आज की भी सीमा नहीं है, उसमें कितने भी लोग हो सकते हैं, कितने भी लोग कारेरत हो सकते हैं, मैंने आपको साथी साथ ये भी बताया कि कौन सी कमिटी है, या कौन सी जो मेंबर का बोर्ड है, वो किस छेत्र में दिती है, जैसे आपका Royal Swedish Academy जो है, वो Chemistry, Physics और Economics के लिए, Noble Assembly at Carlonsica Institute, ये Medicine के लिए, Swedish Academy Literature के लिए, और Norwegian Nobel Committee देती है आपका Peace के लिए, इनका जो जन्म दिवश है, वो है 21 October 1833, Stockholm, Sweden, और 10 December 1896 को इनकी डेथ हुई थी, Dynamite के invention के लिए बहुत ही ज़्यादा famous हुए, लेकिन अपने जीवन काल में इन्होंने 355 invention किये थे, 355 invention किये थे, पेसे से ये एक Swedish chemist थे, engineer थे, industrialist थे, ठीके, तो ये सारी भाते हो गए आपकी Nobel Prize के बारे में, और पुरुषकारों का वित्रड, Alfred Nobel की पूर्टिती 10 December को किया जाता है, मैंने आपको बताया कि 10 December 1896 को इनकी डेथ हुई और तभी इस पुरुषकार को दिया जाता है, Alfred Nobel में 1867 में डाइनामाइट की खोश की, और ये इनकी एक most important research थी, Nobel पुरुषकार कुल 6 छेत्र, भौतकी, रशायन विज्ञान, चिकित्सा, साहिती, आर्थसास्त्र जो की बाद में एड़ हुआ, और सांती, कुल 6 छेत्रों में Nobel पुरुषकार दिया जाता है, एक स्वडपदक, एक डिपलोमा और 10 मिलियन स्वेडिश क्रूनों, 10 मिलियन स्वेडिश क्रूनों का मौद्रिक पुरुषकार दिया जाता है, मतलब monetary जो मैंने आपको अभी बताया था, वही चीज़ लिखी हुई है, The Royal Swedish Academy of Sciences, भौत की अर्थसांस्त्र और रसायन सांत्र, यानि की Physics, Chemistry और Economics वाला जो पुरुषकार है, वह देती है, आपकी The Royal Swedish Academy of Sciences, Carleonsica Institute, Carleonsica Institute, चिकित्सा के छेतर में, Norwegian Nobel Summiti Santhi के छेतर में पुरुषकार देती है, Swedish Academy जो है आपका, वह literature के छेतर में दिती है, कौन? Swedish Academy, literature के छेतर में देखती है, वह उसमें नहीं लिखा है, उसको भी आप याद रखिएगा Swedish Academy. पहला नोबल सांती बुरुषकार 1901 में रेड क्रॉस के संस्थापक जया हैरी दुनांत को दिया गया था और फ्रेंच पीस सोसाइटी के संस्थापक अध्यश फ्रेडरिक पैसी फ्रेडरिक पैसी को संयुक्त रूप से दिया गया अब यहीं पर आपको वहली पॉइंट में याद हो जानी सही है मैंने आपको बताय था कि इस पुरुषकार को अगर हम चाहे तो मैक्समम दू मैक्समम तीन लोगों के साथ साईयूक्त रूप से दे सकते हैं जादा से जादा तीन लिकन यहाँ पर सिर्फ दो लोग है जिनको पहली बार सांती पुरुषकार 1968 में स्थापित किया गया आपको बताया मैंने कि आपका जो बैंक था सिवर्जीस रिक्स बैंक लिख देता हूं में सिवर्जीस रिक्स बैंक इसने इसको फंड किया था एकनोमिक्स के लिए पहली बार 1969 में दिया गया 268 में शुरुवात हुई, किसको दिया गया था, Ragnar Frick और John Kinbergen को दिया गया था, सांती के लिए दिये जाने वाला नोबल पुरुषकार, ओसलो में, जबकि बाकी सभी पुरुषकार, स्टॉक होम, सांती के लिए कहां, ओसलो में और बाकी सभी स्टॉक होम में दिये जाते है मात्मा गांधी को कभी सांती का नोबल पुरुषकार नहीं मिला, क्योंकि आप सभी जानते हो, कि सत्य और अहिंसा का नाम आते ही, सबसे बड़ा नाम आता है, गांधी जी का, हलाकि इनको दुर्भाग की बात कहें, आज तक नोबल पुरुषकार नहीं प्राप्त हुआ, जबकि इनका नामांकन जो है, वो पाँच बार, पचास लोगों का नामांकन होता है, फाइनल, पचास लोगों का फाइनल नामांकन होता है, ये भी याद रखना, जिसमें फाइनल इनका जो नाम होता है, वो पचास साल के लिए लिए लिस्ट में रखा जाता है, तो के चेत्र में गितानजली के लिए इस पुरुषकार से नवाजा गया. किसे? रविंद्रनाथ ट्यागोर जी को सबसे पहले इस पुरुषकार से नवाजा गया. दूसरे, सीवी रमन ने प्रकास से जुड़े रमन इफेक्ट, जो आप लोग फिजिक्स में पढ़ते हो, रमन ट्यागोर जी को दिया गया. दूसरा पुरुषकार, 1930 में सीवी रमन जी को दिया गया, डॉक्टर सीवी रमन को दिया गया, फिजिक्स में आर्थसास्त्री अमरित सेन को 1998 में आर्थसास्त्र, यानि कि एकनॉमिक्स, एकनॉमिक्स के छेत्र में दिया गया, नोबल पुरुषकार दिया गया था 2014 का सांती का नोबल पुरुषकार कैलाश सत्यार्थी कैलाश सत्यार्थी को मिला है साल 2019 के लिए अर्थसास्त्र का प्रतिष्टित नोबल पुरुषकार भारतिये मूल के अमेरिकी अर्थसास्त्री अभिजीत बनर जी को दिया गया तो यह बिटा ओरिजिनल्टी क्या है कि यह भारतिये मूल के है अभिजीत बनर जी लेकिन अभी फिलाल जो इनका रेजिडेंस है वो कहां पे है वो अमेरिका में हैं यानि के NRI हैं ये तो इनको दिया गया है 2019 का अभिजीत बनर जी को तो यहाँ पर आपको पूरा भारत दिखेगा पहला रफिंद्रनाट टैगोर दूसरा सीवी रमन तीसरा अमरित सेन फिर केला सत्यार्थी और फिर अभिजीत बनर जी जी को दिया गया जो कि स्वेडन के निवासी है साहित के लिए फ्रेंच लेखी का एनी अर्नो को दिया गया भौतिक अलन अस्पेक्ट जॉन एफ क्लाउसर और एंटन जिलिंगर एंटन जिलिंगर तीन लोगों को दिखे आपको यहाँ पर कहीं पर भी तीन से जादा लोगों के नाम नहीं म क्लाउसर और एंटन जिलिंगर तीन लोगों को संयुक्त रूप से परिष्टक दिया गया रशायन के छेतर में बात करें कैमेस्ट्री के छेतर में बात करें तो कैरोलिन, बेल टोजी, मौर्टिन, मियलडॉल और के बैरी सार्पलेस, के बैरी सार्पलेस, यहाँ पर भी के Douglas W. Diamond और Philip H. Diabig, Philip H. Diabig को ये पुरुषगार दिया गया, तो यानि कि यहाँ पे तीन सहियूग तुरूप से, तीन सहियूग तुरूप से, तीन Physics, Chemistry और अर्थसास्त्र, Economics, ये तीन आपके Joint तूप से दिये गए हैं, चिकित्सा के छेत्र में अकेले है स्वांते पैबोजी, स्वेडन के साहित के मिफ्रेंच लेखी का एनी अर्णोजी है, अकेली है, सांती के लिए, बेला रूस के मानव अधिकार कार्टा, LS Bielatsky के अलावा, दो संस्थाओं, रूसी समू मेमोरियल, रूसी समू मेमोरियल, और युक्रेनी संस्था, Center for Civil Liberties, Center for Civil Liberties के नामों का एलान किया गया, कुल मिला करके यहाँ पर भी तीन संस्थाओं को सांती पुरुषकार दिया गया, एक आपकी युक्रेन की है, दूसरी रूस की है, चुकि भाई, सबसे जादा सांती के ज़रूरत इस वक्त युक्रेन और रूस कोई थी, तो व बेलरूस के मानम अथिकार कारिकर्त था, एलेस, बिलयक्स की के अरामा, दो संस्थाओं, मतलब एक यह सिंगल परसन है, और बाकी आपकी दो संस्थाओं हैं, इनको नोबल पुरुषकार से नमाजा गया, तो आज की इस वीडियो में आपने जाना, कि नोबल पुरुषकार की शुरुआत कहा से हुई, किस ने किया नोबल पुरुषकार की शुरुआत, इसके जनमदाता कौन है, क्यों फेमस है, अभी तक भारत में नोबल पुरुषकार किसको किसको मिला, और साथी साथ 2022 का जो नोबल पुरुषकार है, जो आपका बहुत ही हाट, current affairs का भी topic अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और हमारे टेलिग्राम चैनल से जरूर जुड़े, टेलिग्राम चैनल का जो लिंक है, वो आपके लिए यहाँ पे अवलेबल है, मैं आपको दिखाया दे रहा हूँ. यह आप हमारा टेलिग्राम चैनल है, आप इससे जुड़ सकते हैं, आप हमारे आप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है बाई? तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल, ठीक है? जय हिंद, जय भारत!